नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अश्वनी मंगल और आप सभी का astro tak पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, astro tak चैनल एक बहुत ही खास चैनल है जो कि आपका अपना चैनल है। इस चैनल से जुड़ सकते हैं आप। आप सभी को शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। 11 मार्च 2021 को शिवरात्रि का पर्व है। शिवरात्रि बहुत ही खास दिन है। एक ऐसा दिन जिस दिन हम व्रत रख सकते हैं, पूजा आराधना कर सकते हैं। सच्ची श्रद्धा के साथ में यदि आप पूजा करते हैं तो शिव भोलेनाथ भोले भंडारी को आप प्रसन्न कर सकते हैं और वो एक बार प्रसन्न हो गए तो आपकी मनोकामनाओं की पूर्ति जरूर होगी। तो आज हम जानेंगे राशि अनुसार शिवलिंग पर क्या अर्पित करें जिससे भोलेनाथ भोले भंडारी बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाएं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि काल सर्प दोष को दूर करने का यह दिन है। यदि आपका विवाह नहीं हुआ या विवाह में विलंब हो रहा है या मैरिड लाइफ ठीक नहीं है तो खास दिन है ये। इस दिन पूजा आराधना यदि आप करते हैं तो आपको लाभ अवश्य होता है। राशियों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं और शुरू करते हैं मेष राशि से। मेष राशि है यदि आपकी तो गुड़ के जल से शिवलिंग का अभिषेक करें आप। मीठी रोटी का भोग चढ़ाएं और लाल चंदन व कनेर के फूलों से शिव भोलेनाथ की पूजा आराधना करें आप। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि है यदि आपकी तो दही से शिवलिंग का अभिषेक करें। शक्कर, चावल, सफेद चंदन, सफेद फूलों से शिव भोलेनाथ की पूजा आराधना करें। आपकी राशि का स्वामी शुक्र है और शुक्र का सफेद रंग है, इसलिए सफेद फूलों से पूजा आराधना करेंगे आप तो शिव जी तो प्रसन्न होंगे ही, आपकी राशि का स्वामी शुक्र भी प्रसन्न होगा। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि है यदि आपकी तो गन्ने के रस से भगवान शिव का अभिषेक करें। मूंग, दूब और कुशा से भगवान की पूजा आराधना करें। तुलसी से पूजा बिल्कुल ना करें, इस बात का ध्यान जरूर रखें। कर्क राशि की बात कर लेते हैं। कर्क राशि है यदि आपकी तो घी से अभिषेक करें। चावल, कच्चे दूध, सफेद आक, शंख पुष्पी से शिवलिंग की पूजा जरूर करें आप। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि है यदि आपकी तो गुड़ के जल से अभिषेक करें। चावल से बनी हुई खीर से भोग लगाएं और गेहूं के चूरे और मंदार के फूलों से प्रभु की पूजा आराधना जरूर करें। बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि है यदि आपकी तो गन्ने के रस से शिवलिंग का अभिषेक करें। भगवान शंकर को भांग, दूब और पान अर्पित जरूर करें। ऐसा करने से विशेष लाभ होगा। बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि है यदि आपकी तो सुगंधित तेल व इत्र से भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करें आप। अर्थात प्रभु की पूजा आराधना श्रद्धा से करें, मधुरस और श्रीखंड का भोग उन्हें जरूर लगाएं। सफेद फूलों से भगवान शिव की पूजा आराधना करें। ऐसा करने से आपकी पूजा सफल होगी और भगवान भोलेनाथ बहुत जल्दी प्रसन्न होंगे। बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि है यदि आपकी तो पंचामृत से शिव भोलेनाथ का अभिषेक करें आप। लाल गोजिया के फूलों से भगवान की पूजा करें, जिससे कि पूजा सफल हो और आपकी मनोकामनाओं की पूर्ति जरूर हो। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि है यदि आपकी तो हल्दी युक्त दूध से अभिषेक करें। केसरी और बेसन से बनी मिठाई से भगवान का भोग लगाएं। गेंदे के फूलों से उनकी पूजा आराधना जरूर करें आप। बात कर लेते हैं मकर राशि की। मकर राशि है यदि आपकी तो नारियल के पानी से शिवलिंग का अभिषेक करें। ऐसा करके विशेष लाभ होगा। उड़द की बनी हुई मिठाइयों से भगवान का भोग लगाएं। ऐसा करके बहुत जल्दी आपकी मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। नील कमल के फूलों से भगवान की पूजा करें, जिससे कि आपकी पूजा सफल जरूर हो। बात करेंगे कुंभ राशि की। कुंभ राशि है यदि आपकी तो तिल के तेल से शिव का अभिषेक करें। उड़द की बनी हुई मिठाइयों से प्रभु को भोग लगाएं और शम्मी के फूलों से भगवान शिव की पूजा आराधना जरूर करें आप। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि है यदि आपकी तो केसर युक्त दूध से भगवान शिव का अभिषेक करें आप और दही भात का भोग लगाएं। पीली सरसों और नाग केसर से भगवान की पूजा आराधना सच्चे मन से जरूर करें आप। ऐसा करने से भोलेनाथ बहुत जल्दी प्रसन्न होंगे और आपकी मनोकामनाओं की पूर्ति जरूर होगी। तो सभी के लिए खास उपाय, यदि आपको अपनी राशि नहीं मालूम या किसी भी राशि के हैं आप और पूजा आराधना यदि आप करना चाहते हैं, श्रद्धा से करना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए एक खास उपाय। इस उपाय को कोई भी कर सकता है। यदि शिवरात्रि के दिन इस उपाय को करें तो इससे लाभ अवश्य प्राप्त होगा। करना क्या है आपको? शिव स्तोत्र का पाठ करना है। इस पाठ को करने से लाभ होगा। शिव भोलेनाथ को बिल्व पत्र अर्पित जरूर करें, उन्हें धतूरा अर्पित जरूर करें। ऐसा करने से विशेष लाभ होता है। और अपनी यथाशक्ति अनुसार ब्राह्मणों को भोजन अवश्य कराएं आप। ओम नमः शिवाय का जाप करें, ओम शब्द का उच्चारण करें, ऐसा करके विशेष लाभ होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।